चैनल। आप देख रहे हैं Netural beauty saundarya और मैं हूँ khushabu. आज मैं आप सभी को witamin c cream बनाना बताऊंगी, यानी कि संतरे से क्रीम बनाना बताऊंगी। संतरे में भरपूर मात्रा में witamin c होता है, हमारे स्किन को टाइट और ब्राइट बनाता है, साथ ही साथ हमारे स्किन के दाग धब्बे को भी रिमूव करता है और हमारे स्किन में एक अलग सा निखार लाता है, हमारे स्किन कॉम्प्लेक्शन को रिमूव करता है। इतना ही नहीं, अगर आपके स्किन में रिंकल्स झाइयाँ पड़ रहे हैं कुछ एज के बाद, तो अगर आप इस संतरे से बनी हुई क्रीम यूज करेंगे तो ये सारी प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा इस क्रीम को यूज करने के बाद। तो चलिए देख लेते हैं इस क्रीम को कैसे बनाना है और कैसे यूज करना है। तो अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को एंड में एक लाइक कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं इस क्रीम को कैसे तैयार करना है।
तो इस क्रीम को बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे ले लिए संतरा। एक ठो संतरा में आपके क्रीम बन के तैयार हो जाएगा। तो सबसे पहले इस संतरे को बनाने, इस सॉरी, इस संतरे को क्रीम को बनाने के लिए इस संतरे को छील लेंगे और उसके एक दो पीस संतरे का ले लेंगे। इस क्रीम का बनाना बहुत ही आसान है और इसका फ़ायदा उतना ही ज़्यादा है, ये आपके ऊपर उतना ही ज़्यादा फ़ायदा करेगा। तो इसको सबसे पहले इसका हम जो ऊपर का भाग होता है, इस जो इसके पल्स के, वो हटा देंगे, इसके बीज भी हटा देंगे और सिर्फ इसका पल्स ले लेंगे इस क्रीम को तैयार करने के लिए। आप चाहे तो इस संतरे को जूस निकालने के लिए इसे इसका जूस भी यूज कर सकते हैं जूसर में ग्राइंड करके। मैं यहाँ पे इसका पल्स निकाल रही हूँ, उसके बाद इसका जूस निकालूंगी। आप इसे ग्राइंड भी कर सकते हैं इसका जूस निकालने के लिए, लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ ना ग्राइंड करूँगी ना इसका जूसर से जूस निकालूंगी। तो मेरा यहाँ पे पल्स निकल चुका है और इसका बीज मैं अलग कर चुकी हूँ, इसका बीज अलग कर देना है और इसके संतरे में जितने भी वाइट भाग होता है वो भी आपको अलग कर देना है। उसके बाद हम, हम यहाँ पे एक छन्नी से छन्नी में ले लेंगे इसको संतरे के पल्स को और एक चम्मच के हेल्प से इसके दबा दबा के इसके सारे जूस को निकाल लेंगे। आपको जो प्रोसेस इजी लगे आप उस प्रोसेस से संतरे का जूस निकाल के निकाल सकते हैं इस क्रीम को तैयार करने के लिए। यहाँ पे आप कपड़े की मदद से भी दबा दबा के इसका जूस निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा जूस निकल के तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं।
और यहाँ पे इस क्रीम को बनाने के लिए पहले मैं एक चम्मच जूस ले लूँगी इस क्रीम को तैयार करने के लिए। उसके बाद हमें लेना है ग्लिसरीन। अगर आपकी स्किन पे कितने भी पुराने से पुराने दाग है या पिंपल्स के दाग धब्बे हैं, उसे रिमूव करने में ज़्यादा वर्क करता है, इजीली रिमूव कर देता है ग्लिसरीन आपके दाग धब्बे को। तो मैं यहाँ पे एक चम्मच ग्लिसरीन ले ले रही हूँ। आप देख सकते हैं जितना मात्रा में वो संतरे का जूस ली थी उतना ही मात्रा में ग्लिसरीन ली हूँ। उसके बाद आप यहाँ पे आलमंड ऑयल भी यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे कोकोनट ऑयल यूज कर रही हूँ। जो भी आपके पास उपलब्ध हो वो आप यहाँ पे ऑयल यूज कर सकते हैं यहाँ पे, लेकिन हाँ वो फेस वाला होना चाहिए, हेयर वाला नहीं। तो यहाँ पे एक चम्मच मैं ऑयल ली हूँ, उसको इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन तीनों इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि तीनों आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो चलिए यहाँ पे आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप देख रहे हैं कैसे मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। आपको अच्छे से मिक्स करने के बाद ये आपका ये तीनों इंग्रेडिएंट तैयार हो जाएगा क्रीम को बनाने के लिए। आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैं एंड में आपको ये बताने वाली हूँ इस क्रीम को कैसे आप लगाएंगे ताकि आपको अच्छे से अच्छे बेस्ट से बेस्ट रिजल्ट मिल पाए। उसके बाद मैं यहाँ पे डेढ़ से दो चम्मच एलोवेरा जेल यूज करूँगी। एलोवेरा जेल आपकी स्किन को सॉफ्ट, शाइन और स्मूथ बनाता है, आपकी स्किन पे निखार लाता है। आपके स्किन पे अगर रिंकल्स झाइयाँ पड़ रहा है तो उसे भी ठीक करता है। कुछ एज होने के बाद हमारे स्किन पे रिंकल्स पड़ने लगते हैं हमारे, तो उसे ये witamin c cream अच्छे से ठीक कर देगा। आप देख सकते हैं इस क्रीम का कंसिस्टेंसी कैसा है, ना ही ज़्यादा थिक है और ना ही ज़्यादा थिन है। इसी कंसिस्टेंसी में इस क्रीम को रखना है। ये क्रीम बनने के बाद बिल्कुल ही स्मूथ और फ्लफ़ी होना चाहिए, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। ये बिल्कुल ही स्मूथ और फ्लफ़ी क्रीम आपका बन के तैयार हो चुका है। तो चलिए देखते हैं बेस्ट से बेस्ट रिजल्ट पाने के लिए इस क्रीम को कैसे स्टोर करना है। तो इस क्रीम को स्टोर करने के लिए आपको एक एयर टाइट कंटेनर लेना है। कोशिश कीजिए वो कांच का हो, अगर कांच का नहीं हो तो कोई भी हो, लेकिन वो एयर टाइट कंटेनर होना चाहिए। आप इस क्रीम को लगभग 10 से 15 दिन तक इस फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, आपका क्रीम ख़राब नहीं होगा और आप इसे आसानी से यूज कर सकते हैं। इस संतरे की क्रीम में भरपूर मात्रा में witamin c है, जो कि आपके स्किन कम्प्लेक्शन को और ही निखारेगा और आपकी स्किन को और बेस्ट बना देगा।
ये होममेड orange cream आपके लिए बेस्ट है। अगर आपका एज 25 प्लस है तो आपको ये क्रीम ज़रूर से ज़रूर यूज करना चाहिए, क्योंकि रिंकल्स, झुर्रियाँ और किसी भी तरह के दाग धब्बे को रिमूव कर देगा। witamin c आपकी स्किन को गोरा बनाने के साथ साथ आपके स्किन से रिंकल्स, झुर्रियाँ और किसी भी तरह के दाग धब्बे को रिमूव कर देता है। साथ ही साथ witamin c से आपकी स्किन को गोरा बनाने के साथ साथ आपके पिंपल्स और एक्ने को जड़ से भी ख़त्म कर देता है। तो चलिए तो चलिए देख लेते हैं इस क्रीम को बेस्ट रिजल्ट पाने के लिए कैसे यूज करना है। तो इस क्रीम को यूज करने के से पहले हमें अपने फेस को फेस वॉश कर लेना है, उसके बाद इस क्रीम को यूज करना है। आप इस क्रीम को दिन में दो बार यूज कीजिए बेस्ट से बेस्ट रिजल्ट पाने के लिए, और कोशिश कीजिए रात के समय ज़रूर यूज कीजिए, क्योंकि कोई भी चीज़ हमारे ऊपर ज़्यादा वर्क करता है रात के समय में। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि और अच्छे से अच्छे वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.